Brought to you by Tecno Camon 30 series.
तो दोस्तों Sports Tak में आपका स्वागत है। पहला semifinal T20 world cup का ट्रिनिडैड में खेला गया Afghanistan और South Africa के बीच में, और इस मैच में Afghanistan केवल छप्पन रन ही बना पाया और South Africa को एक छोटा टोटल उन्होंने दिया बोर्ड पर, जिसको चेस करते हुए South Africa की केवल एक विकेट गिरी और आसानी से उन्होंने इस मैच में जीत हासिल की और पहली बार T20 world cup के फाइनल का टिकट कटा लिया। अब मैच के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में टीम के हेड कोच Jonathan Trott आए और उन्होंने इस मैच में इस्तेमाल की गई PITCH पर सवाल उठा दिया है। जी हाँ, ICC पर उन्होंने सवाल उठाया जिस तरह से PITCH बिहेव कर रही थी। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरह से टी स्केड्यूल था उनकी टीम का, players काफ़ी ज़्यादा टायर्ड थे। तो आइए देखते हैं Jonathan Trott ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर किस किस मुद्दे पर बात की। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरह से Jonathan Trott ने इन सबसे पहले कहा, मैं अपने आप को मुसीबत में नहीं डालना चाहता, लेकिन मैं खट्टे अंगूर की तरह कुछ भी नहीं कहना चाहता। यानी the case of sour grapes वाली बात कही उन्होंने। उन्होंने कहा लेकिन ये PITCH नहीं है जिस पर आप वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल देखना चाहते हैं। तो सीधे तौर पर उन्होंने PITCH पर सवाल उठाए हैं और कहा कि ये वर्ल्ड कप सेमीफाइनल वाली PITCH नज़र नहीं आ रही है। Jonathan Trott आगे कहते हैं, प्लेन और सिंपल, ये एक फेयर कॉन्टेस्ट होना चाहिए था। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये बिना स्पिन और सीम मूवमेंट के पूरी तरह से फ्लैट होनी चाहिए। आपको बल्लेबाजों को आगे बढ़ने और गेंद को अपने सिर के ऊपर से उड़ाने की चिंता नहीं करनी चाहिए। आपको लाइन पार करना या उनके स्किल्स का उपयोग करने में कॉन्फिडेंट होना चाहिए और टी ट्वेंटी आक्रामक करने, रन बनाने और विकेट लेने के बारे में है, नॉट लुकिंग टू सर्वाइव। तो उन्होंने कहा कि टी ट्वेंटी की जब आप बात करते हैं, it's all about aggressive cricket, it's all about making runs, it's all about taking wickets, लेकिन यहाँ पर आपको अपने सर्वाइवल को लेकर सोचना नहीं पड़ना चाहिए, जो कि आज के मैच में देखा गया। उनका यही कहना है कि कॉन्टेस्ट जो है फेयर होना चाहिए। आगे Jonathan Trott कहते हैं और उन्होंने कहा अगर ओपोनेंट टीम ने अच्छी गेंदबाजी की और अच्छी गेंदबाजी करके और स्किल्स के ज़रिए आपको एक स्थिति में ला दिया तो ये उनके लिए ठीक है। Then it's all about adapting, कि वो किस तरह से अडेप्ट कर रहे हैं। अपनी टीम के ऊपर उन्होंने क्या कहा, आइए देखते हैं। उन्होंने अपनी टीम के बारे में कहा, हमने अगर हमने South Africa की तरह गेंदबाजी की होती तो आप दूसरा हाफ अलग तरह से देख सकते थे। आगे Jonathan Trott कहते हैं, हम केवल तीन बजे होटल वापस आए और फिर हमें आठ बजे निकलना पड़ा। पाँच घंटे बाद हमें पर्याप्त नींद नहीं मिली, इसलिए जाहिर तौर पर सभी लोग बहुत थके हुए थे और वास्तव में इमोशनली फिजिकली बहुत कुछ प्रोसेस करना है। So all new territory for us the for the guys. इसके यहाँ पे उन्होंने कहा कि आप अगर देखिए कि आप तीन बजे होटल में वापस आते हैं और आठ बजे निकलना पड़ता है, पाँच घंटे की जो नींद मिलती है, तो आप एक मैच से पहले जो है काफ़ी ज़्यादा टायर्ड होते हैं। लेकिन इसके बाद उन्होंने यही कहा है कि ये सारी चीज़ें जो हैं एक्सक्यूज़ के तौर पर हमें नहीं लेना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि लेकिन हमें पूरे प्रोग्राम का पता था, इसलिए ये कोई बहाना नहीं है। जब आप वर्ल्ड कप या किसी भी टूर्नामेंट में जाते हैं, आप हर चीज़ अपने तरीके से नहीं कर सकते और आपको उन बाधाओं के खिलाफ लड़ना और खेलना होगा जो आपने कई बार किया है और इस पर आपको बहुत गर्व है। लेकिन ऐसा नहीं है, यही कारण नहीं है कि हम आज नहीं जीत सके। South Africa ने अच्छी गेंदबाजी की, परिस्थितियों का फ़ायदा उठाया और हमारे लड़कों का आ, हमारे लड़कों को दिखाया कि वो क्या करने में सक्षम है और लेकिन आज रात ये हमारे अनुकूल नहीं रहा। तो उन्होंने यही कहा कि सिर्फ ये रीज़न नहीं है कि हम टायर्ड थे, हमें टाइम नहीं मिला कि हम आज का मैच नहीं जीत पाए। उन्होंने कहा कि क्रेडिट जो है South Africa को भी जाता है जिन्होंने अच्छी क्रिकेट खेली, लेकिन इसके अलावा उन्होंने बहुत सारे सवाल भी उठाए हैं PITCH को लेकर। आप लोग मुझे बताइए, जिस तरह से JONATHAN TROTT सवाल उठा रहे हैं PITCH को लेकर, आ, क्या आपको भी लगता है कि PITCH सेमीफाइनल के मुकाबले के लिए आ, सही PITCH नहीं दिख रही थी? इसके अलावा माइकल वॉन ने भी स्केड्यूलिंग को लेकर जो है सवाल उठाए हैं, जिस तरह से उनको लगता है कि पहला सेमीफाइनल जो है इंडिया इंग्लैंड का होना चाहिए था, दूसरे सेमीफाइनल में Afghanistan और South Africa को खेलना चाहिए। तो आ, अब इस सेमीफाइनल को लेकर हर जगह से कहीं ना कहीं नई नई बातें जो है सुनने में आ रही हैं। आप लोग के व्यूज़ क्या हैं वो आप जाकर कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।
बहुत लंबा हो गया इंतजार, क्या फाइनली इस बार वर्ल्ड कप जीतने का सपना हकीकत में बदलेगा? वर्ल्ड कप की सारी कवरेज हमारे और आपके साथ कहां? Sports Tak पर। Sports Tak यूट्यूब, Sports Tak ऐप और Sports Tak वेबसाइट पर सीधी कवरेज अमेरिका और वेस्ट इंडीज से।